Hello friends and welcome to my YouTube channel. Apple iPhone के ऐसे कई सारे features हैं जो काफ़ी लोगों को नहीं पता होते हैं और इसके चलते वो टेक्नोलॉजी का पूरा बेनिफिट भी नहीं ले सकते। तो चलिए आज अपन डिस्कस करते हैं कुछ amazing features of iPhone. iPhone 14 आने के बाद इसके अंदर काफ़ी सारे features जो है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, तो उसमें अपन वन बाय वन features को डिस्कस करते हैं। तो ओके, स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला फीचर जो है वो आइकॉन शॉर्टकट का है। तो फर्स्ट फीचर है हमारा आइकॉन शॉर्टकट। शॉर्टकट पर जाने के लिए यहाँ पर इसका ये आइकॉन है, यहाँ से आइकॉन के ऊपर क्लिक करना है। अगर आपके फ़ोन में नहीं शो हो रहा है, विजिबल नहीं है, तो आप सर्च कर सकते हैं इसको। यहाँ से मैं क्लिक करूँगा, मैं कोई भी शॉर्टकट बना सकता हूँ, जैसे कि मैंने फ़ोटोज़ है या म्यूज़िक है या कोई भी कॉल है, तो मैंने इसके ऊपर क्लिक किया। जैसे ही मैं क्लिक करूँगा, माय फादर, ये मेरे कॉन्टैक्ट नंबर है फादर के, और उसको मुझे एज अ शॉर्टकट यूज़ करना है। तो अब मैं इसके ऊपर यहाँ से क्लिक करूँगा, उसके ऊपर थ्री डॉट्स पर, और यहाँ पर है add to home screen. Add to home screen के ऊपर क्लिक करूँगा, ये होम स्क्रीन में ऐड होने वाला है। अब इसका मैं फ़ोटो भी चेंज कर सकता हूँ। यहाँ से मुझे फ़ोटो चेंज करना है इसका। फॉर एग्ज़ाम्पल मुझे यहाँ से फ़ोटो चेंज करना है। चेंज करने के लिए मैं फ़ोटो क्लिक भी कर सकता हूँ या फाइल्स में से ले भी सकता हूँ। तो मुझे यहाँ से फ़ोटो लेना है, मैं यहाँ से फ़ोटो इसका सेलेक्ट करता हूँ। ये फ़ोटो मैंने सेलेक्ट किया, ये फ़ोटो यहाँ पर आ गया और अब मैं इसको कर दूँगा ऐड। ऐड करने के बाद एडेड टू होम स्क्रीन का टिक आया और डन। अब देखिए चलते हैं वापस होम स्क्रीन के ऊपर। जैसे मैं होम स्क्रीन पर जाऊंगा, ये देखिए यहाँ पर आइकॉन आ गया माय फादर, और जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा ये सीधा कॉल लग जाएगा मेरे फादर को। ओके, ये नोटिफिकेशन का अलर्ट आ गया और ये कॉल लगेगा। अभी मैंने फ़्लाइट मोड पे कर रखा है इसलिए कॉल नहीं लग रहा है। तो मैं इसे जैसे ही क्लिक करूँगा कॉल ऑन हो जाएगा। मैं फ़्लाइट मोड बंद कर देता हूँ, ये कॉल स्टार्ट। तो ऐसे मैं किसी भी आइकन को शॉर्टकट बना सकता हूँ, चाहे वो किसी भी टाइप का एप्लीकेशन हो, ऐप हो, और उसको अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज कर सकते हैं। ओके, ये एक फीचर था। सेकंड जो फीचर है उसके लिए चलते हैं सेटिंग्स में। सेटिंग्स के अंदर आपको जाना है, यहाँ से स्क्रॉल करके नीचे नीचे जब आप जाएंगे आपको दिखेगा पासवर्ड, इस पर आपको क्लिक करना है और ये मैंने इसको किया। यहाँ पर आप देखिए सिक्योरिटी रिकमेंडेशन शो हो रहा है। ये बहुत ही अच्छा फीचर है। आपके जो मल्टीपल अकाउंट्स हैं उसमें अगर किसी का पासवर्ड वीक है या किसी के पासवर्ड जो है वो मैच हो रहे हैं तो यहाँ पर ये सिक्योरिटी अलर्ट दिखाएगा। नेक्स्ट जो फीचर है वो है स्क्रीनशॉट के लिए। आप डबल टैप या ट्रिपल टैप करके अपने फ़ोन से स्क्रीनशॉट कैसे ले सकते हैं, उसके लिए आपको जाना है सेटिंग पे। यहाँ से आपको स्क्रॉल करना है इसको और एसेसिबिलिटी इसके ऊपर जाना है आपको टच पर। टच के ऊपर आपको सबसे बॉटम में जाना है बैक टैप। बैक टैप के ऊपर देखिए आपने यहाँ पर दो ऑप्शन शो हो रहे होंगे, double tap and triple tap. अगर मैं डबल टैप पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ से मैं कुछ भी इससे सेलेक्ट कर सकता हूँ कि मुझे डबल टैप करने पर कौन सा फीचर चाहिए। मैंने जैसे क्लिक कर रखा है स्क्रीनशॉट पे, स्क्रीनशॉट पर मैंने ब्लू टिक कर रखा है। तो अब जब भी मैं इस फ़ोन के लिए डबल टैप करूँगा, देखिए डबल टैप कर रहा हूँ मैं, और यहाँ पर स्क्रीनशॉट आ जाएगा। ये रहा इसका स्क्रीनशॉट, डबल टैप करने से स्क्रीनशॉट हो गया। अब आप इसको ट्रिपल टैप पर भी कुछ सेलेक्ट कर सकते हो। अगर आपको किसी को कॉल करना है और आपने इसमें नीचे शॉर्टकट में कॉल भी सेलेक्ट किया तो ट्रिपल टैप करने से आप उसको क्विक कॉल भी कर सकते हो। नेक्स्ट जो फीचर है इसका वो भी शॉर्टकट यानी होम ऑटोमेशन पर बेस्ड है। इसके लिए आपको वापस जाना है सर्च आइकॉन पर। सर्च आइकॉन पर जब आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको ऐसे ये जो ऑप्शन दिख रहा है माय शॉर्टकट्स, उसके साथ में यहाँ पर है ऑटोमेशन, इस पर क्लिक करना है। यहाँ से क्रिएट पर्सनल ऑटोमेशन, इस पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करके मैं एग्जांपल बता रहा हूँ, आप इसमें जो भी अवेलेबल ऑप्शंस हैं इसमें से कोई भी चूज़ कर सकते हैं। सबसे लास्ट में है चार्जर। अगर मैं चार्जर पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर ये मेरे को बता रहा है इफ़ कनेक्टेड और इन डिसकनेक्टेड। मैंने क्लिक किया कनेक्टेड, इसको किया नेक्स्ट। अब यहाँ से मैं एक्शन ऐड कर सकता हूँ। अब एक्शन में मुझे यहाँ पर क्या करना है, मुझे यहाँ पर सर्च करना है, यहाँ पर मुझे सर्च करना है स्पीक, और जब मैं इसको नीचे ले यहाँ पर आएगा स्पीक टेक्स्ट, इस पर क्लिक करना है। तो क्या टेक्स्ट आपको यहाँ पर स्पीक करना है वो यहाँ पर आप लिखेंगे। वो टेक्स्ट जैसे कि आपने यहाँ पर लिखा चार्जिंग, ये मैंने यहाँ पर चार्जिंग टाइप कर दिया, इसको कर दिया नेक्स्ट। तो अब क्या होगा कि जैसे ही आपका फ़ोन कनेक्ट होगा तो जो साउंड होता है कनेक्ट होने का वो तो रहेगा ही, उसके साथ में आपका apple iPhone जो है वो बोलेगा कि your phone is charging. तो ऐसे आप किसी भी अपनी टास्क के लिए ऑटोमेशन सेट कर सकते हैं। उसके लिए आपको अलग से वापस से ऐड करना होगा, फिर से क्लिक। अब देखिए आप इसमें क्या-क्या कर सकते हैं। आप अपने डे टाइम के लिए कर सकते हैं, आप अपने अलार्म को कर सकते हैं, आप किसी पर्टिकुलर लोकेशन के ऊपर जब अराइव हो तब वहाँ पर आपको ये apple क्या इंडिकेशन देना चाहिए वो स्पीक करेगा। आप बिफोर किसी फंक्शन के, किसी वर्क के कर सकते हैं, अपने ईमेल और मैसेजेस के लिए कर सकते हैं। अगर आप कहीं भी, जैसे कि अराइव को अगर अपन चेंज करके देखते हैं तो अराइव वाले फंक्शन में अगर आप डाल देते हैं कि your gym, तो जैसे ही आप अपने जिम जाते हैं अपनी एक्सरसाइज के लिए तो उसमें आप अराइव पर क्लिक करके उसमें आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं कि जिम में आपको सबसे पहले वो क्या बताए कि आपको जिम में सबसे पहले कार्डियो एक्सरसाइज करनी है। तो यहाँ पर आप इसको चूज़ कर लेंगे कि टाइमिंग क्या हो, किस टाइम पर और कौन सी लोकेशन पर, और फिर वहाँ से वही स्पीक को सर्च करके आप वहाँ पर अपनी एक्सरसाइज को भी शेड्यूल कर सकते हैं, जिसमें ये iphone आपको बोल के बताएगा कि आपको कौन सा टास्क, कौन सा एक्सरसाइज सबसे पहले करना है। नेक्स्ट आपका है नोट्स पे। यहाँ पर अगर आपको नोट्स प्रिपेयर करने हैं तो एक तो आप यहाँ से टेबल इनपुट कर सकते हो, ये मैंने इनपुट किया, यहाँ से टेबल इनपुट हो जाएगा। इसमें आप टेबुलर फॉर्म में भी अपने डेटा को, अपने नोट्स को डाल सकते हैं। ओके, अगर आपको ये नहीं चाहिए आप इसको यहाँ से क्लिक करके, इसको यहाँ से क्लिक करके वापस हटा भी सकते हैं। ये टेबल यहाँ से रिमूव हो जाएगी। और अगर आपको किसी भी पर्टिकुलर डेटा को पॉइंट्स की फॉर्म में लिखना है तो मैं यहाँ पर इसको ऐसे क्लिक करूँगा। अब मैं जो भी लिखूँगा नेक्स्ट करने पर वो ऑटोमेटिक पॉइंट की फॉर्म में आ जाएगा। इससे नोट्स क्रिएट करने में, नोट्स प्रिपेयर करने में काफ़ी ईजी हो जाता है। यहाँ से आप किसी भी पिक्चर को भी सेलेक्ट कर सकते हैं जो कि आपको अपने नोट्स में इंक्लूड करना है। तो इस तरीके से ये जो फीचर है ये भी काफ़ी हेल्पफुल है, काफ़ी इंटरेस्टिंग है आपको अपने नोट्स क्रिएट करने में, अपने टास्क को क्रिएट करने में। नेक्स्ट जो फीचर है वो है वॉइस मेमो पर। आप कैसे अपनी रिकॉर्डिंग को और ज़्यादा प्रोडक्टिव बना सकते हैं और ज़्यादा अच्छी बना सकते हैं, उसका जो बैकग्राउंड नॉइज़ है उसको डिक्रीज़ कर सकते हैं या उसको रिमूव कर सकते हैं। वॉइस मेमो पर मैंने क्लिक किया, यहाँ पर मैंने क्लिक किया, ये मेरी रिकॉर्डिंग्स हैं। इन रिकॉर्डिंग में से मैं कोई भी एक रिकॉर्डिंग अगर मैं प्ले करता हूँ तो उस रिकॉर्डिंग के ऊपर जैसे ही प्ले कर का क्लिक करते हैं, यहाँ पर थ्री डॉट्स आते हैं, इन पर जब क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर आएगा एडिट रिकॉर्डिंग। एडिट रिकॉर्डिंग पर मैं जब क्लिक करूँगा तो ये रिकॉर्डिंग जब यहाँ से स्टार्ट होगा तो उसमें अगर कुछ अनवांटेड वॉइस है, कुछ सिग्नल्स हैं, कुछ नॉइस है तो उसको अपन हटा सकते हैं। ये लेफ्ट साइड के अंदर जो बटन है इसके ऊपर मैं क्लिक करूँगा, ये ब्लू हो जाएगा और अभी आपकी रिकॉर्डिंग के अंदर जो भी वॉइस है, जो भी बैकग्राउंड नॉइज़ है, वो सारा रिमूव हो जाएगा और ओनली आपका मैसेज, आपका सिग्नल वो प्रॉपरली यहाँ से प्ले होगा। ओके, तो ये भी रिकॉर्डिंग यानी वॉइस मेमो का बहुत ही अच्छा फीचर है। अब चलते हैं इसके लास्ट फीचर पर।
लास्ट फीचर क्या है? लास्ट फीचर सीरी से रिलेटेड है। चलिए अपन सीरी को एक्टिवेट करते हैं। यानी सीरी की हेल्प से अब आप ऑडियो मैसेजेस भी भेज सकते हैं अपने किसी भी फ्रेंड को या फैमिली मेम्बर को। तो मैं सीरी को यहाँ से एक्टिवेट करता हूँ। Hi Siri, I want to send audio message.
Who do you want to send it to?
Hey, how are you, what's going on?
Who do you want to send it to?
Yes we
Great. Send it to Yashvi?
no.
Okay, I won't send it just yet.
तो देखा आपने, iPhone के कई सारे ऐसे इंटरेस्टिंग features हैं जिनके बेनिफिट्स आप ले सकते हैं। इसी टाइप के टेक्निकल और नॉलेजेबल वीडियोस को लगातार देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। Okay, thank you.